स्वागत है आप से विद्यार्थी का एक बार फिरसे दाइस्टिडी लाइन में आज कसे वीडियो में हम लोग जो है ग्रूप डी का जो ऑफिसियली नोटिस जो आया है और बी के तरफ से उनके बारे में बात करने वाले हैं आपको पता ये डेट आप इसू जो है ये चौव से दो उने वाले अनौा है IRC2 इसमें क्या क्या चींज की गया है चलिए इस वीडियो में आपको आगे बताता हूझ है ैके यहां पे हैसब सबसे है यहां जो नोटिस हट करके बताया है कि सिवीटी वन जो होने वाला था वह एक्जाम वह आपको पता है वह होने the subject के भारे में लिखा गया है कि जो आपका पहला the syllabus रहेगा वह्ते इस्टेंडर का ही रहेगा आपको सिविटीवन में होगा किए स्वीटी वन का जो आपका शी से तरह हेगा शी टरह है लेकिन यहाँ पर जो नorus पर फेलाया यानि कि आप जो तो यहां पर टोटल जो है 90 मिनिट का समय देगा इसमें से आपको 30 साइंस 30 मैथमेटिक्स 35 रिजिनिंग 25 जीके और करेंट फेर्स इस तोटल 120 कोषंस हो जाएंगे और सभी कोषंस का जो 120 है यानि कि हर एक नमबर जो एक कोषंस का एक नमबर मिलेगा यानि 120 कोषंस हो गया तो टोटल 120 मार्क्स का हो ठीक है और इसमें लिखा गया है कि जो सौट लिस्टिंग होगा कंडिडेट का CBT2 में वो 15 गुना होगा यानि कि जितना भी वेकेंसी है ग् पर लिख यह बहुत ही बड़ा अपडेट है साथी नीचे जो आपको बताया है वह कैलकुलेशन बताया कि नौनमलाजेशन का जो क्या रोल रहने वाला यह इसके बादे बताया है तो इतना आपको नहीं समझना बस आपको यह मैं आपको बताने के लिए लाए था कि इसमें जो गुरूप D में आप टोटल दो एक्जाम होने वाले एक तो सीवीटी वन और सीवीटी टी टू सीवीटी वन जैसा कि आपको अफिसली पता है खेला है मार्क्स का और स्टीत बदलाब करके ला दिया गया एक सोबीस मार्क्स का एक सोबीस यह नहीं आपको यहां पर उप झाल झाल